नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज के समय में हजारों लोगों की एक ही समस्या होती है कि बाल बहुत झड़ रहे हैं, चाहे वो स्त्री हो चाहे वो पुरुष हो, दोनों की एक ही समस्या होती है। ज़्यादातर ये बाल झड़ने की समस्या 20 साल से लेकर के 35 साल के लोगों में पाया जाता है और इसका कारण भी यह है कि ज़्यादातर लोगों को आज जो खान पान हो चुका है या फिर अगर कह सकते हैं कि वर्कलोड है, स्ट्रेस है, जीवन शैली जिस तरह से हो गई है, रात में देर तक जगना, ज़्यादा देर तक मोबाइल फ़ोन का यूज़ करना। मैं आपको बेसिक से समझाऊंगा कि बाल क्यों झड़ता है और क्या हम बाल के झड़नों को रोक सकते हैं या फिर क्या हम अपने स्काल्प में हमारा जो ये हे, जो हेयर्स है इसको नए तरीके से उगा सकते हैं। आज आपको मार्केट में हज़ारों कंपनियां मिलेंगी जो ये दावा करती है कि मेरे शैम्पू का प्रयोग कीजिए, मेरे तेल का प्रयोग कीजिए कि आपका बाल जो है 2 से 3 महीने के अंदर बाल झड़ना बंद हो जाएगा और नए बाल भी निकलने चालू हो जाएंगे। हालांकि बाल कोई बड़ी चीज़ नहीं है, अगर बाल आपका पूरा झड़ भी जाता है तो एज ए कॉस्मेटिक पर्पज़ कि हाँ आप अच्छे नहीं दिख रहे हैं, कम उम्र में आपका बाल झड़ गया, और इसी चीज़ को लोग सोच सोच कर वो उनके दिमाग में हमेशा चलते रहता है कि मेरा बाल झड़ रहा है, बाल झड़ रहा है, बाल झड़ रहा है। उसके चक्कर में वो उस चीज़ को और ट्रिगर करते हैं जिसके वजह से बाल उनका और झड़ने लगता है। मैं आपको बताने जा रहा हूँ बिल्कुल बेसिक से। आयुर्वेद में बाल झड़ना को हम लोग खलित्य कहते हैं। खलित्य आचार्य ने बताया है कि खलित्य मतलब कि जब आपका बाल झड़ रहा हो तो उसको खलित्य कहा जाता है। और उसके साथ साथ उन्होंने एक और टर्म दिया है संस्कृत में जिसका नाम है पलित्य। पलित्य मतलब होता है कि बाल आपका जब पकने लगता है, भूरा होने लगता है या फिर सफ़ेद होने लगता है। तो खलित्य जो नाम पड़ा है, तो जो हमारा बाल है जिसे आयुर्वेद में हम केश के नाम से भी जानते हैं, और बाल जो है वो उपधातु होता है मज्जा का। आयुर्वेद में टोटल 7 धातुएं बताए गए हैं जिसमें रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। तो मज्जा को हम जब कोरिलेट करते हैं मॉडर्न के साथ तो उसको हम बोन मैरो के साथ कोरिलेट करते हैं। तो बोन मैरो का ही एक उपधातु है, मतलब कह सकते हैं कि उसका एक पार्ट है जहां से कि हेयर निकलता है। और इसको आचार्य ने इस तरीके से बताया है कि जो हमारी हड्डियां हैं जिसे आयुर्वेद में अस्थि कहा गया है, तो हड्डियों का जब पाचन होता है, क्योंकि हमारे शरीर में सब चीज़ नया बनता है, फिर वो टूटता है, फिर नया बनता है। ऐसा आपको मतलब मॉडर्न में भी आपको एलोपैथी सिस्टम हो या फिर अंग्रेजी आप जब साइंस पढ़ते हैं तो उसमें बताया जाता है कि हर दिन हमारा हड्डी घिसता है, टूटता है और हड्डी नया बनता है। तो उसी तरह से हमारे जो धातुआ अग्नि होते हैं, जैसे कि खाना पचाने के लिए जो अग्नि होता है उसको हम लोग पाचक अग्नि कहते हैं या फिर जठर अग्नि, जठर मतलब कि पेट और अग्नि। उसी तरह से हमारे जो धातु है यानी कि जैसे कि अस्थि है, बोन है, तो उसको पाचन करने के लिए एक धातुआ अग्नि होता है। धातुआ अग्नि प्रॉपर हमारे जो धातुएं होती हैं उसको एक से दूसरे में ट्रांसफॉर्म करती है, मतलब कि ट्रांसफॉर्मेशन का काम करता है। जैसे कि अभी किसी के रस धातु है, अभी आपने खाना खाया है तो रस वहाँ से मिला आपको, तो उससे खून बनता है। तो धातुआ अग्नि रस धातु को ट्रांसफॉर्म करता है खून में, रक्त धातु में। तो उसी तरह से जब अस्थि धातु तक बन जाता है तो वहाँ से फिर हमारा धातुआ अग्नि मतलब कि धातु को पाचन करके फिर उसको और ट्रांसफॉर्म करने में तो वो मज्जा बनाती है। तो जिस आदमी में अगर देखेंगे आपकी उसमें कैल्शियम बहुत अच्छा खासा है, उसका हड्डी तगड़ा है, हड्डी अच्छा खासा मजबूत है, उसमें बाल झड़ने की समस्या बिल्कुल कम होती है। आपको मैं बेसिक से बता रहा हूँ कि हड्डी से लेकर के हमारा बोन मैरो तक क्यों इम्पोर्टेंट होता है बालों के लिए। अगर आपका हड्डी बहुत मजबूत है, अगर आपके पास कैल्शियम की मात्रा अधिक है, अगर आपका खान पान में दूध ज़्यादा लेते हैं आप, कैल्शियम वाली सब्जियां खाते हैं, तो आपके बाल झड़ना की समस्या बिल्कुल कम पाई जाएगी। लेकिन जिन लोगों में कैल्शियम की कमी होती है, कैल्शियम का अभाव होता है, उनमें बाल ज़्यादा झड़ते हैं। आप बहुत सारे लोगों को देखेंगे जिनमें हीमोग्लोबिन की कमी होती है, जिनमें खून की कमी होती है, उनका भी बाल बहुत झड़ता है। उसका भी कारण यही है कि प्रॉपर जो धातु है हमारी, जो आचार्यों ने धातु बताए हैं, उसका ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हो पा रहा है अच्छे से, क्योंकि मज्जा से ही बाद में मज्जा से हमारा हेयर बनता है। अब समझिए कि हमारा जो ये बाल है, इसको एक पौधा समझिए आप, ये एक पौधा है और पौधा जमीन में उगता है और जमीन अगर जितना उपजाऊ रहेगा तो बाल हमारा उतना अच्छा बनेगा, मतलब कि पौधा उतना अच्छा आएगा। जमीन को उपजाऊ करने के लिए हम उसमें अलग-अलग प्रकार के फर्टिलाइजर्स डालते हैं, खाद डालते हैं, या फिर गांव में हम लोग गोबर डालते हैं। तो जब वो ज़मीन अच्छे से फर्टाइल हो जाएगा, वो ज़मीन पूरी तरह से फर्टाइल हो जाएगा, तो वहाँ पे पौधे अच्छे उगेंगे। उसी तरह से हमारे बालों को भी अच्छा फर्टिलाइजेशन की ज़रूरत होता है। हालांकि भगवान ने इसको प्राकृतिक तौर से हमारे बालों को प्रॉपर नरिशमेंट के लिए, प्रॉपर उसको खान-पान, प्रॉपर उसको जितना प्रोटीन चाहिए, प्रॉपर उतना जितना उसको ब्लड सर्कुलेशन उतना होना चाहिए, वो सब बनाया है। लेकिन हमारे आहार विहार की वजह से, मतलब कि हमारे खान पान की वजह से और हमारे रहन सहन की वजह से ये चीज़ें गड़बड़ी हो जाती है, पूरी तरह से बिगड़ जाती है, तो प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है। अब हमारा जो बाल है, जिस तरह से एक पौधे में उसका जड़ होता है, उसी तरह से हमारे बालों में भी एक जड़ होता है, जिसको हम लोग हेयर फॉलिकल्स कहते हैं, जहाँ से बाल जो है निकलता है, वहाँ से उगना चालू होता है और उसी को हेयर रूट भी कहते हैं हम लोग। तो हेयर रूट जो है, जो बाल का जो जड़ है, वो हमारे ज़मीन से यानी कि स्काल्प से कितनी अच्छे तरीका से वो वहाँ पे लगा हुआ है, कितनी मजबूती से लगा हुआ है, वो डिसाइड करता है कि आपका बाल झड़ना है कि नहीं झड़ता है।
जिन लोगों का स्काल्प, आप अगर अपना ये स्काल्प देखेंगे, अगर आपका स्काल्प बहुत ड्राई है, हमेशा ड्राई रहता है, उन लोगों में ज़्यादा बाल झड़ने की समस्या ज़्यादा होती है। और जिन लोगों का स्काल्प ज़्यादा ऑयली होता है, उन लोगों में भी बाल झड़ने की समस्या ज़्यादा होती है। फिर ऐसे कौन से लोग हैं जिनमें बाल झड़ने की समस्या, कैसे हम डिसाइड करेंगे कि स्काल्प मेरा जो है अगर ज़्यादा ऑयली नहीं है और मेरा ज़्यादा ड्राई भी नहीं है, फिर भी मेरा बाल झड़ रहा है, तो उसका भी कारण होता है कि आपके जो हेयर रूट्स हैं उनको प्रॉपर नरिशमेंट नहीं मिल पा रहे हैं। हम हज़ारों प्रकार के तेल को प्रयोग करते हैं, लेकिन वो हम ऊपर से प्रयोग कर रहे हैं, स्काल्प के ऊपर से, लेकिन हमारे शरीर में से ब्लड सर्कुलेशन जितना जाना चाहिए हमारे स्काल्प को, हेयर रूट्स को जितना प्रॉपर नरिशमेंट मिलना चाहिए, वो तो हम खाना जो खाते हैं उसी से मिलता है। तो अगर वो बिगड़ चुका है और हम ऊपर से कितना भी तेल लगा लें, कितना भी हम शैम्पू लगा लें, तो वो ठीक नहीं होने वाला है। इस बात को आपको समझना पड़ेगा। अगर ज़मीन में नीचे पानी नहीं है तो प्लांट का जो जड़ है उसको प्रॉपर वाटर नहीं मिलेगा, तो प्लांट उगेगा ही नहीं। उसी तरह से हमारे बाल भी होते हैं। अगर अंदर प्रॉपर नरिशमेंट नहीं हो पा रहा है, अगर उसको प्रॉपर प्रोटीन, प्रॉपर जो भी न्यूट्रिएंट चाहिए, जिंक चाहिए, आयरन चाहिए और प्रॉपर ब्लड का सर्कुलेशन चाहिए, अगर वो नहीं हो पा रहा है तो बाल तो कमज़ोर होंगे और टूट जाएंगे। मार्केट में शैम्पू आते हैं बहुत सारे जो दावा करते हैं कि आपके बाल झड़ने कम हो सकते हैं अगर आप इस शैम्पू को प्रयोग करते हैं। मैं आपको बता दूं कि दुनिया में कोई भी ऐसा शैम्पू नहीं होगा जिससे कि आपका बाल झड़ना कम हो सकता है, क्योंकि शैम्पू जो होता है उसमें फॉर्मिंग एजेंट होती है। फॉर्मिंग एजेंट जो होता है वो एक्चुअली में एक ऐसा केमिकल होता है जो हमारे बालों के हेयर फॉलिकल्स को डैमेज कर देती है। वो हमारे बालों के जो हेयर फॉलिकल्स है वो न्यूट्रिशन को खींचता है, उसके कैपेबिलिटी को कम कर देता है। अभी एक प्लांट है जो नीचे से पानी खींच रहा है, उसके रूट्स जो है वो पानी खींच रहा है, पानी पी रहा है। अगर वहाँ पे हम कुछ बांध देते हैं नीचे ज़मीन के अंदर छेद करके, तो पानी नहीं पी पाएगा। उसी तरह से जितने भी शैम्पू हैं, सभी शैम्पू में फॉर्मिंग एजेंट जो होता है वो हेयर फॉलिकल्स को वहाँ पे बांध देता है, जिसके वजह से जो प्रॉपर न्यूट्रिशन ऊपर तक आनी चाहिए वो नहीं होता है, इसलिए हमारा हेयर ग्रो भी नहीं होता जल्दी और वो गिरने लगता है। अगर आप चाहते हैं कि मेरा अभी बाल जितना झड़ चुका है बस उतना अभी लास्ट होना चाहिए, आज के बाद बाल नहीं झड़ना चाहिए और हेयर्स जो है मेरे नए नए आने चाहिए, तो उसका मैं आपको बस पांच उपाय बताऊंगा। अगर आप ये फॉलो कर लो तो कहीं ना कहीं आपके जो ये समस्या है उसमें बहुत ही आराम मिलेगा। मैं आयुर्वेद के कॉन्सेप्ट से ही आपको सारी चीज़ें बताना चाहूँगा। सबसे पहले कि आहार विहार और उससे भी पहले निदान परिवर्जन। निदान परिवर्जन कहने का मेरा मतलब है कि जो कॉज है, जैसे कि हम अगर कोई इंसान है जो दारू डेली पी रहा है तो उसके शरीर में एसिडिटी की प्रॉब्लम हमेशा होती है, खट्टी डकार उसको ज़्यादा आता है और पेट में जलन वगैरह ज़्यादा होती है, बाद में उसके लीवर डैमेज हो जाते हैं, कई तरह की बीमारियाँ होती है। उसी तरह से अगर आपका निदान जो है, मतलब कि आपके hair fall क्यों हो रहे हैं उसको समझिए। क्या आप रात में डेली जगते हैं? क्या आप सुबह जल्दी नहीं उठते? क्या आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं? क्या आपका खान-पान में ऑयली फूड्स ज़्यादा है? क्या आपके खान-पान में पैकेट्स का आइटम ज़्यादा है? क्या आपके खान-पान में जो फर्मेंटेड आइटम्स होते हैं जैसे कि इडली, डोसा या फिर ढोकला, ये सभी चीज़ें ज़्यादा हैं? क्या आपके फूड आइटम में दही ज़्यादा है? क्या आप डेली चाय पीते हैं 4-5 बार? तो ये सभी अगर चीज़ें आप कर रहे हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि आपके बाल झड़ेंगे, क्योंकि ये सभी मेन कॉज होते हैं आज के समय में जिसके वजह से हमारे हेयर रूट्स कमज़ोर होने लगते हैं और प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं खींच पाते हो। तो अगर आप ये सब करते हैं तो ये आपको पहले रोकना पड़ेगा, प्रॉपर टाइम से स्लीप लेना पड़ेगा, आपको सोना पड़ेगा जल्दी। मोबाइल फ़ोन्स का कम यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जब आप ज़्यादा देर तक मोबाइल यूज़ करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशंस आँखों को ज़्यादा चाहिए होता है, तो ज़्यादा देर तक 3-4 घंटे तक ब्लड सर्कुलेशन आँखों को ज़्यादा मिल रही है, ऊपर स्काल्प को अच्छे प्रॉपर नहीं मिल रही है रात तक जगने की वजह से, तो वहाँ पे नरिशमेंट धीरे-धीरे कम होने लगता है और नरिशमेंट के अभाव में बाल झड़ना और बढ़ जाता है। दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, आहार और विहार। आहार मतलब आपका खान-पान सुधारना है आपको, कैल्शियम वाली चीज़ें ज़्यादा खाना है। जैसे पहले मैंने आपको बताया था कि अस्थि यानी कि हमारे बोन से बोन मैरो बनता है, मज्जा बनता है, और मज्जा का उपधातु है केश मतलब कि बाल। तो आपको अगर अस्थि ठीक कर लेंगे, आप अपना बोन्स आप मजबूत कर लेंगे, कैल्शियम की मात्रा आपके शरीर में अच्छी रहेगी, तो आपका बाल भी मजबूत रहेगा। ये मैं आयुर्वेद के कॉन्सेप्ट से आपको बता रहा हूँ, हालांकि मॉडर्न का कॉन्सेप्ट अलग है, वो तो ये भी कहते हैं कि तेल प्रयोग नहीं करना चाहिए। बहुत मैंने कुछ ही दिन पहले एक वीडियो देखा था जिसमें एक डॉक्टर थी, उनका कहना था कि आप तेल प्रयोग करेंगे तो आपके जो सेबेसियस जो सेबेसियस ग्लैंड है हेयर्स में, जो मॉडर्न में होता है सेबेसियस ग्लैंड, वहाँ से जो सीबम निकलता है, मतलब ऑयली सब्सटेंस निकलता है, तो उसके वजह से वो फिर ब्लॉक हो जाता है, तो फिर बाद में hair fall होते हैं। हालांकि उनका अलग कॉन्सेप्ट है और उस कॉन्सेप्ट की हम बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, हम आयुर्वेद के कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं। दूसरा जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो है तेल का प्रयोग करना। आप तेल कौन सा प्रयोग कर रहे हैं पहले आपको वो समझना पड़ेगा। जो सबसे ईजीएस्ट वे है आपको प्योर ऑयल पाने का, वो है कि आप या तो अगर सरसों का तेल प्रयोग करना चाहते हैं तो सरसों खरीद लीजिए, उसको जा कर के और मशीन से वहाँ से तेल निकलवा लीजिए और उसको प्रयोग कीजिए। मार्केट में आप कोई भी तेल लीजिए, वहाँ पे आपको मिलावट मिलेगा ही, क्योंकि बिना प्रिजर्वेटिव्स का कोई भी आइटम मार्केट में नहीं मिलता है। और प्रिजर्वेटिव्स क्या होते हैं, वो केमिकल्स होते हैं, तो आपके बालों को नुकसान पहुंचाते हैं। दूसरी चीज़, शैम्पू आपको प्रयोग नहीं करना है। शैम्पू में फॉर्मिंग एजेंट मैंने आपको बताया किस तरह से बालों को नुकसान पहुंचाते हैं। आप मुल्तानी मिट्टी का प्रयोग कर सकते हैं। तीसरी चीज़ कि आपको एक्सरसाइज करना है, योगा करना है। आयुर्वेद में अलग अलग प्रकार के योगा बताए हैं कि अगर आपको कपाल मतलब कि सिर में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाना है तो कौन-कौन से आसन करना है। कुछ आसनों का मैं नाम बता देता हूँ, आप यूट्यूब पे जाके सर्च करके वहाँ से सीख सकते हैं। सबसे पहला है शीर्ष आसन आपको कर सकते हैं, आप पर्वत आसन कर सकते हैं, आप मयूर आसन कर सकते हैं, आप सूर्य नमस्कार अगर करेंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तीन चीज़ें मैंने आपको बताई जिसमें योगा और तेल का प्रयोग करना और शैम्पू की जगह आपको मुल्तानी मिट्टी का प्रयोग करना है। चौथी चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको ये अवेलेबल है तो आप उसको कर सकते हैं। आप अगर डेली आंवला, आंवले का मुरब्बे या फिर आंवला जो कच्चा आंवला होता है उसकी चटनी बनाकर का चूर्ण खाते हैं, जिसे आयुर्वेद में आमलकी चूर्ण कहा गया है, उसका प्रयोग करते हैं, या फिर आप भृंगराज का नस्य लेते हैं। नस्य मतलब कि नाक में अगर भृंगराज के पत्तों को पीस करके और उसको बूंद नाक में डेली दो दो बूंद डालते हैं तो इससे भी आपके बाल झड़ने बिल्कुल कम हो सकते हैं। पांचवी चीज़ है वो है कि आपको मेडिटेशन करना है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप कहीं पे बैठ जाओ और पाँच मिनट दस मिनट तक वहाँ पे बैठ के मेडिटेट करो, वो नहीं। मेडिटेशन कहने का मतलब है कि सारी चिंताओं से दूर होकर के मन को एकाग्रित करो, मतलब कि शांत अगर आपका दिमाग है तो वो मेडिटेशन ही है। आपको किसी चीज़ का टेंशन नहीं है, स्ट्रेस नहीं है, किसी काम का स्ट्रेस नहीं है, कोई भी जो भी झंझट होते हैं वो सब का स्ट्रेस नहीं है, तो उसी को आप मेडिटेशन समझ सकते हैं। जब आपका दिमाग बिल्कुल शांत रहता है, आप अच्छा महसूस करते हैं, तो वो चीज़ आपको करना है कि आपको पहले अगर चाहते हैं कि मेरा hair fall ना हो तो उसके लिए आपको पहले शांत होना होगा। उसके लिए आप योगा वगैरह प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप अपने उठने का समय और सोने का समय में बदलाव करना है। ब्रह्म मुहूर्त में आप उठ सकते हैं, सूरज के निकलने से एक डेढ़ घंटे पहले आपको उठना पड़ा है। ये सभी अगर फॉलो करते हैं तो मैं आपको दावा दे सकता हूँ कि 40 से 50% आपके बाल झड़ने बंद हो जाएंगे और काफ़ी इसमें सुधार आएगी।